Hey guys welcome back to my YouTube channel this is Sam Walker and आज के इस वीडियो के अंदर अपन बात करने वाले हैं Forza Horizon 4 के बारे में। तो यार देखो, आज के इस वीडियो के अंदर बेसिकली मैं आपको यह बताने की कोशिश करूंगा कि जो Forza Horizon 4 है क्या वो वर्थ इट है 2023 या इससे आगे के सालों के अंदर। इसी के साथ साथ यार इस वीडियो के अंदर मैं मल्टीप्लेयर एंड सिंगल प्लेयर दोनों चीज़ों के बारे में बात करूंगा। तो अगर आप Forza Horizon 4 को खरीदने का या खेलने का प्लान बना रहे हो एंड कोई एक ऐसी वीडियो ढूंढ रहे हो जिसके अंदर सब कुछ अच्छे से एक्सप्लेन हो, तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरी देखना, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैंने हर एक चीज अच्छे से एक्सप्लेन की है। बाकी अगर आप चैनल के ऊपर नए नए आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो चलो अब स्टार्ट करते हैं इस टॉपिक के बारे में बात करना। तो यार देखो, जब भी Racing Games की बात आती है तो भाई forza Horizon जो फ्रेंचाइजी है ना, वो अभी के टाइम में तो सबसे टॉप पे आती है। एंड यार टॉप पे आने के पीछे भी बहुत सारे रीजंस है। एक तो जो Forza Horizon के गेम प्ले मैकेनिक्स है ना, वो बहुत ही ज्यादा स्मूथ है। स्मूथ गेम प्ले मैकेनिक्स के साथ साथ इन गेम्स की जो ग्राफिक्स होती है ना भाई, वो भी नेक्स्ट लेवल होती है, मतलब क्लोज टू रियलिटी होती है। एंड मोस्टली जितने भी प्लेयर्स होते हैं ना, वो forza को उनके ग्राफिक्स की वजह से ही खेलते हैं। गेम प्ले तो बाद में उनको पता चलता है, पहले तो वो इन गेम्स की ग्राफिक्स की वजह से ही इन गेम्स को खेलना पसंद करते हैं। तो यार देखो, जो स्टीम है ना, उसके ऊपर अभी ना सेल चली हुई है एंड वहां पे जो Forza Horizon 4 है ना, वो बहुत ही ज्यादा चीप में मिल रहा है। तो जिन लोगों ने Forza Horizon को कभी भी नहीं खेला, वो लोग Forza Horizon 4 खरीद तो रहे हैं, लेकिन उनके दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं, लाइक ये गेम वर्थ इट है या नहीं, इस गेम का मल्टीप्लेयर अभी भी एक्टिव है या नहीं। तो इन सब क्वेश्चंस के मैं आंसर देने वाला हूं इस वीडियो के अंदर। तो चलो सबसे पहले तो अपन बात करते हैं कि इस गेम का सिंगल प्लेयर कितना अलाइव है एंड कितना वर्थ इट है। तो यार देखो, जब भी ओपन वर्ल्ड गेम्स की बात आती है तो लोग सबसे पहले यही चीज देखते हैं कि वो गेम सिंगल प्लेयर है या नहीं। अब भले वो रेसिंग का गेम हो या भले वो शूटिंग वाला गेम हो, सबको सिंगल प्लेयर तो चाहिए। तो भाई देखो, बात कुछ ऐसी है कि जो Forza Horizon 4 है ना, वो सिंगल प्लेयर भी है, प्लस उसको आप ऑफलाइन भी खेल सकते हो। तो अगर आप ऐसा सोच रहे हो कि Forza Horizon 4 को मैं सिंगल प्लेयर के लिए खरीदूं, तो भाई आप डेफिनेटली जा सकते हो, क्योंकि यार इस गेम के अंदर जो कंटेंट है ना, वो अगर आप इस गेम को 300 घंटे भी खेलोगे ना तो भी आप कंप्लीट नहीं कर पाओगे, क्योंकि इस गेम के अंदर आपको मेन स्टोरी लाइन के साथ साथ जो आ, और रेसेस वगैरह ये है ना, वो भी देखने को मिलेगी, जो कि बहुत सारी है। प्लस आप चैलेंजेस को भी कंप्लीट कर सकते हो एंड और भी बहुत कुछ कर सकते हो, लाइक कलेक्टेबल्स वगैरह ये है ना, वो भी बहुत सारे हैं। तो यार देखो, सिंगल प्लेयर के मामले में तो भाई ये गेम कंटेंट लोडेड है, मतलब इसके अंदर जो कंटेंट है ना, वो बहुत ही ज्यादा भरा पड़ा है। इवन इसके अंदर आपको दो एक्सपेंशन भी देखने को मिलते हैं, Fortune Island and Lego Valley, उनके भी सेपरेट चैलेंजेस एंड रेसेस है भाई। तो इन सब चीजों को कंप्लीट करने में मैं इतना श्योर हूं कि आपको 200 से 300 घंटे लग ही जाएंगे। वो भी शायद मैं कम ही बता रहा हूँ, क्योंकि मेरे दोस्त ने अभी 300 घंटे से भी ज्यादा स्पेंड कर दिए, लेकिन अभी भी वो इस गेम को कंप्लीट नहीं कर पाया। तो बात कुछ ऐसी है कि अगर आप इस गेम को सिर्फ सिंगल प्लेयर के लिए खरीदना चाहते हो तो भाई ये गेम डेफिनेटली वर्थ इट है, क्योंकि इसका जो सिंगल प्लेयर कंटेंट है ना, वो आपको बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं करेगा। एंड एक और इंटरेस्टिंग चीज बताऊं, हर वीक इस गेम के अंदर आपको नए चैलेंजेस वगैरह ये देखने को मिलेंगे, तो आप उन चैलेंजेस वगैरह इनको कंप्लीट करके कुछ जो रेयर व्हीकल्स है, लेजेंडरी व्हीकल्स है ना, उनको भी कलेक्ट कर सकते हो। तो मैं तो इतना ही बोलूंगा कि अगर आप इस गेम को सिंगल प्लेयर के लिए खरीदना चाहते हो तो भाई आंखें बंद करके खरीद लो, भले ये 2023 हो, 4 हो या 5 हो, किसी भी साल के अंदर आप इस गेम को खरीद के खेल सकते हो। बाकी अब बात करते हैं इस गेम के ऑनलाइन या मल्टीप्लेयर मोड के बारे में। तो यार देखो, अगर मैं मल्टीप्लेयर मोड की बात करूँ तो भाई ये गेम का जो मल्टीप्लेयर मोड है ना, वो अगर 2023 की मैं बात करूँ तो बहुत ही ज़्यादा अलाइव है। मतलब आपको मैचेस देखने को मिल जाएंगे, प्लस जो लॉबी होती है ना वो भी आपको खाली देखने को नहीं मिलेगी। हर लॉबी के अंदर कम से कम 15 से 20 प्लेयर तो आपको देखने को मिलेंगे ही। तो अगर आप मल्टीप्लेयर नहीं खेलना चाहते हो, बस लोगों के साथ अपनी कार्स को शो ऑफ करना चाहते हो या चिल करना चाहते हो, तो वो भी आप कर सकते हो। क्योंकि यार ये जो गेम है ना वो बहुत ही ज़्यादा चीप है, तो इसकी वजह से क्या है ना कि नए नए प्लेयर्स इस गेम के अंदर जुड़ते जा रहे हैं। एंड नए प्लेयर्स जुड़े हैं, इसका मतलब ये है कि वो कम से कम 100 से 200 घंटे तो इस गेम को खेलेंगे ही। तो आपको जो लॉबी वगैरह है ना वो तो बिल्कुल भी खाली देखने को नहीं मिलेगी। बाकी अगर आपको कम्पिटिटिव रेसिंग करनी है तो भाई वो भी बहुत ही ज़्यादा अलाइव है, आपको मैच वगैरह है ना वो बहुत ही जल्दी देखने को मिल जाएंगे। बट मुझे जहाँ तक लगता है कि I don't think कि आप इसके अंदर मल्टीप्लेयर खेल पाओगे। वो ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यार इस गेम के अंदर जो सिंगल प्लेयर कॉन्टेंट है ना वही इतना ज़्यादा है कि मल्टीप्लेयर खेलने का आपको टाइम ही नहीं मिलेगा। क्योंकि अगर आपने एक बार मल्टीप्लेयर स्टार्ट कर दिया ना तो 200 घंटे और जोड़ लो गेम के अंदर। क्योंकि यार इसके जो मल्टीप्लेयर मोड्स है ना भाई वो भी बहुत ही ज़्यादा एडिक्टिव है, तो आपको उनका चस्का चढ़ गया ना तो 200 घंटे और जोड़ लो, जैसा कि मैंने आपको बताया। बाकी यार देखो, एक चीज़ मैं आपको और क्लियर कर देना चाहता हूँ कि ये जितने भी घंटे मैं आपको बता रहा हूँ कि इतने घंटे लगेंगे उतने घंटे लगेंगे, वो मेरे खुद के खेलने के तरीके के हिसाब से बता रहा हूँ। क्योंकि यार मैं ना गेम्स को चिल करके खेलता हूँ एंड हर एक चीज़ को एक्सप्लोर करता हूँ अच्छे से, तो उस तरीके से मैंने ये जितना भी टाइम बताया ना आपको वो लग जाएगा। बाकी कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो कि गेम्स को रश करते हैं एंड जल्दीबाजी में कंप्लीट करने में लगे होते हैं, तो उनको 100 से 200 घंटे ही लगेंगे। तो कहने का मतलब ये है कि ये जो घंटे हैं ना वो कम या ज़्यादा हो सकते हैं आपके खेलने के तरीके के अकॉर्डिंग। तो यार देखो, एट द एंड मैं तो यही बोलूँगा कि Forza Horizon बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग, बहुत ही ज़्यादा एडिक्टिव एंड बहुत ही ज़्यादा ग्राफिकली इंटेंसिव गेम है। तो अगर आप Racing Games खेलना पसंद करते हो तो भाई मैं तो आपको बोलूँगा कि इस गेम को आप जरूर से ट्राई करना, जितना जल्दी हो सके इस गेम को आप ट्राई करना। एंड वर्थ इट है या नहीं ये तो आप बिल्कुल भी मत सोचना, क्योंकि ये गेम हर एक एस्पेक्ट के अंदर वर्थ इट है, भले वो ग्राफिक्स हो, गेम प्ले हो, कंटेंट हो या मल्टीप्लेयर हो, फलाना दिमका जो भी हो, हर एक एस्पेक्ट के अंदर ये गेम वर्थ इट है, आपको बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं करेगा। बाकी यार आपको मैं रिकमेंड करूंगा कि आप इस गेम का अल्टीमेट एडिशन ही खरीदना, क्योंकि जो अल्टीमेट एडिशन है ना उसके अंदर आपको हर एक चीज़ देखने को मिल जाएगी, भले वो एक्स्ट्रा कार्स हो, डीएलसी वगैरह ये हो या एक्सपेंशन वगैरह ये हो, हर एक चीज़ आपको जो अल्टीमेट एडिशन है ना उसके अंदर इंक्लूडेड मिल जाएगी। तो आई होप कि यार अब आप समझ गए होंगे कि Forza Horizon 4 आपके लिए वर्थ इट है या नहीं। बाकी अगर आपको और भी कोई क्वेश्चन।